Hello viewers, this is Priya. तो आज स्टार्ट करते हैं class eight history chapter three ruling the countryside. Britishers ने कैसे रूल किया कंट्री साइड पे, यानी कि विलेज वाला जो एरिया था वहाँ पे कैसे रूल किया, तो वो हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो कंट्री साइड का मतलब होता है विलेज। जैसे कार्टून में कॉकरोचेस ओजी को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं, ऐसे ही इस चैप्टर में जो ब्रिटिशर्स हैं वो फार्मर्स को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। The company becomes the Diwan. अब क्या हुआ, जो ब्रिटिशर्स थे उनके हाथ में सारा पैसा आ गया, यानी कि दीवान उन्हें बोलते हैं जो पैसा इकट्ठा करते हैं, रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं। तो वो पहले राजा किया करते थे, लेकिन अब कौन कर रहे हैं, अब ब्रिटिशर्स के हाथ में पावर आ गई है। तो ट्वेल्व अगस्त सेवनटीन सिक्सटी फाइव में मुगल्स एम्परर ने बोल दिया कि भैया ईस्ट इंडिया कंपनी वालों यानी कि ब्रिटिशर्स, तुम्हारे हाथ में हम दीवानी सिस्टम छोड़ते हैं, मतलब पूरा तुम्हें ही हम पैसा दे देते हैं। तो उन्हें बना दिया गया दीवान ऑफ बंगाल। अब ये सारा जो प्रोसेस हुआ था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी वालों को as a Diwan of Bengal बनाया गया था, ये रॉबर्ट क्लाइव के टेंट में बनाया गया था। यानी कि एक टेंट था वो रॉबर्ट क्लाइव का था, वहाँ पे सारे लोग इकट्ठे हुए और वहाँ पे डिक्लेयर किया गया कि जो ब्रिटिशर्स हैं वो as a Diwan of Bengal हैं। अब ये जो मूवमेंट था वो क्लाइव के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, मेमोरेबल इवेंट माना जाता था एक तरीके से, क्योंकि उसे पूरा एक तरीके से कंट्रोल मिल गया था बंगाल का अपने हाथ में। अब जो कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो ब्रिटिशर्स थे, वो क्या बन गए एक तरीके से चीफ फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटर, यानी कि जो भी पैसे से रिलेटेड कुछ भी था ना, वो सारा कुछ इनके कंट्रोल में आ गया। अब इन लोगों के पास पैसा आ गया तो अब ये लोग जो चाहते थे वो अच्छे से खरीद पा रहे थे और जिसे सेल करना चाहते थे वो भी अच्छे से ही सेल कर पा रहे थे। यानी कि अब इनको एकदम फ्रीडम मिल चुकी थी हर चीज़ के लिए। अब ये लोग पूरे बंगाल पे कंट्रोल करने लगे थे, लेकिन इन्होंने क्या सोचा कि जो लोकल पावर है, यानी कि जो लोकल लोग हैं जो कि और लोगों को अच्छे से एडमिनिस्टर कर रहे हैं, पावर चला रहे हैं अपनी, उन लोगों को रहने देते हैं। क्योंकि अगर हम डायरेक्ट फार्मर्स के ऊपर कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो फार्मर्स बोलेंगे ये लोग कौन आ गए हैं, ये तो अलग ही दिख, देखने दिखने वाले लोग हैं, अलग से ही दिख रहे हैं। तो इस वजह से लोग घबरा जाएंगे और परेशान हो जाएंगे। इससे अच्छा यहाँ के जो लोकल पावर है ना, उन्हीं को हम हेड बना देते हैं और उनसे हम पैसा लेते रहेंगे। अब इस चैप्टर में हम देखेंगे कि जो कॉलोनीज थी, यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे, उन्होंने कैसे रूल किया कंट्री साइड पे, विलेजेस वाले एरिया पे। यहाँ पे जो कॉलोनाइज बोला गया है ना, ये उसको बोला गया है जो पर्सन रूल करता है किसी भी कंट्री पे, यानी कि जैसे ब्रिटिशर्स थे तो वो कौन हो गए, कॉलोनाइज हो गए। तो वो लोग कहाँ पे, विलेज वाले एरिया पे, यानी कंट्री साइड पे अपना रूल कर रहे थे।
revenue for the company. अब कंपनी जो है वो क्या बन गई, दीवान बन गई, यानी कि जो भी रेवेन्यू होता था, जो भी पैसा होता था वो ये लोग लेते थे। लेकिन ये ट्रेडर ही रहना चाहते थे, सोचते थे बस पैसा लो और अपना यहाँ से पैसा वैसा कमाओ और अपने यूरोप में जाके रहेंगे आराम से। इनका कुछ ये मतलब नहीं था कि हम यहाँ के राजा बने या कुछ। अभी इनका यही थोड़ा आइडिया था कि हम जो है पहले यहाँ पर अच्छे से पैसा कमा ले, किंग विंग तो बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, इनका रेवेन्यू बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा था और इनको ज़्यादा एफर्ट भी नहीं लगाने पड़ रहे थे, ज़्यादा काम भी नहीं करना पड़ रहा था। और ये लोग है ना कॉटन और सिल्क क्लोथ को यहाँ से लेते थे और बाहर दूसरी कंट्री में बेचते थे और बहुत ही कम पैसों में, बहुत ही कम पैसों में यहाँ से परचेज करते थे। और फाइव ईयर में ही इन्होंने अपना पैसा देखा जाए तो डबल कर लिया। अब एटीन सिक्सटी फाइव में ना, एटीन सिक्सटी फाइव से पहले क्या था कि ये लोग जब इंपोर्ट करते थे गोल्ड और सिल्वर को, तब जाके ये हमसे कुछ भी सामान ले पाते थे इंडिया से। इनको हमें गोल्ड और सिल्वर देना पड़ता था क्योंकि इनके पास पैसा होता नहीं था और कोई सामान होता नहीं था हम लोगों को देने के लिए। तो फिर ये क्या करते थे, कहते थे थोड़ा बहुत गोल्ड और सिल्वर है ये ले लो और हमें कुछ सामान दे दो जिससे कि हम अपने कंट्री में महंगे दामों में बेच सके। अब जो रेवेन्यू यानी कि पैसा कलेक्ट हो रहा था बंगाल से, वो पैसा ये इन सब चीज़ों को परचेज करने में यूज़ कर लेते थे। मतलब यहीं का पैसा और यहीं के पैसों से यहीं की चीज़ों को खरीद रहे हैं और बाहर बेच रहे हैं। देखो कितना प्रॉफिट हो रहा है इन लोगों को। तो अब धीरे धीरे क्या होता गया कि बंगाल में जितना भी पैसा था ना वो सारा ख़त्म होता चले गया और बंगाल जो है बहुत ज़्यादा डीप क्राइसिस में आ गया, यानी कि वहाँ पे तबाही मचने लगी। जो आर्टिशियंस थे वो भी विलेज छोड़ छोड़ के जाने लग गए, बोलते कि हमें क्या फ़ायदा, सारा पैसा तो ये ब्रिटिशर्स ही ले लेते हैं और हमें फोर्स करते हैं कि तुम कम दाम में हमें चीज़ें दो, जो भी परचेज़ करेंगे वो कम दामों में करेंगे, तो गलत बात है। और जो पीजेंट्स हैं वो भी अपना किराया ढंग से नहीं दे पा रहे थे लैंड का, बहुत मुश्किल हो जा रही थी और डिमांड जो है बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। अब जो आर्टिशनल प्रोडक्शन है ना वो डिक्लाइन होता जा रहा था, मतलब कम होता जा रहा था। सेवेंटी सेवेंटी में एक टेरिबल फेमाइन हुआ, यानी कि अकाल पड़ गया, भूखमरी पड़ गई बंगाल में। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें टेन मिलियन पीपल्स जो है ना वो मर गए, यानी कि वन करोड़ पीपल मर गए थे थ्री करोड़ में से। सोचो कितना ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो ये लाइन अच्छे से लर्न करनी है, एम सी क्यू में भी आ सकती है ये। अब आप इस फिगर वन में देख सकते हैं कि जो रॉबर्ट क्लाइव है वो कैसे दीवानी सिस्टम को एक्सेप्ट कर रहा है और जो मुगल्स है वो उसे अथॉरिटी दे रहे हैं, मतलब कि परमिशन दे रहे हैं कि ये लो आप अब दीवानी सिस्टम आप आज से आपके हाथ में है, आप जैसे चलाना चाहते हैं आप वैसे चलाइए, जैसे टैक्स लेना चाहते हैं वैसे लीजिए, हमने पूरी अथॉरिटी पूरी पावर आपको सौंप दी है। अब आप इस फिगर टू में देखेंगे, यहाँ पर ये वीकली मार्केट है मुर्शिदाबाद में, बंगाल में। देखो ऐसी मार्केट लगा करती थी पहले के टाइम पे।
The need to improve agriculture. अब क्या था कि जो फार्मर्स थे वो तो सब छोड़ छोड़ के जा रहे थे अपनी लैंड, क्योंकि ब्रिटिशर्स उनसे सारा पैसा ले लेते थे। अब ऐसा हो रहा था तो ब्रिटिशर्स ने सोचा इससे तो हमें ही लॉस होगा, अगर फार्मर ही छोड़ जाएंगे तो काम कौन करेगा। फिर इन्होंने सोचा कि कुछ ना कुछ तो इसका बोलते हैं ना सॉल्यूशन निकालना ही पड़ेगा। फिर ये लेकर आए परमानेंट सेटलमेंट जो सेवनटीन नाइंटी थ्री में ये कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था। ये जो खड़ूस सा दिख रहा है ना आपको फिगर थ्री में, यही है कॉर्नवालिस जो परमानेंट सेटलमेंट लेकर आया था सेवनटीन नाइंटी थ्री में। अब इसने बोला कि जो भी राजा होंगे और जो तौलकदार्स होंगे उनको हम एज अ जमींदार इंट्रोड्यूस कर, मतलब बोलते हैं कि जो राजा और तौलकदार है वो एज अ जमींदार काम करेंगे और वो हमें पैसा ला के देंगे फिक्स अमाउंट, यानी कि चाहे अगर तुम्हारा फार्मिंग हो चाहे ना हो, हमें एक फिक्स अमाउंट चाहिए। तो इससे इन्होंने सोचा कि क्या पता जमींदार जो लोग हैं उनके मन में भी लालच आए, वो सोचे कि हाँ चलो हमारा भी जो भी प्रोडक्शन है वो अच्छे से इंक्रीज होगा और हमें भी काफ़ी सारा पैसा मिलेगा। लेकिन ऐसा नहीं था। अब जो ज़मींदार थे उनको भी तो लॉस होगा इस चीज़ में, क्योंकि वो कहाँ से लाएंगे। अगर फॉर एग्जांपल अगर खेती किसी किसी भी मंथ में खेती ख़राब हो गई किसी वजह से, तो अब तो भैया ब्रिटिशर्स को तो पैसा चाहिए अपना फिक्स, उन्हें कोई मतलब नहीं है कि तुम्हारी खेती ख़राब हो चाहे कुछ भी हो, हमें बस फिक्स अमाउंट इतना दे दो, हम ज़्यादा नहीं मांग रहे तो इतना तो दे दो हमें। लेकिन वो जो अमाउंट मांगते थे ना ये, वो ही बहुत ज़्यादा होता था। तो जो ज़मींदार थे वो इनको पे नहीं कर पाते थे, फेल हो जाते थे पे करने में। तो ये कहते थे अगर तुम पे नहीं कर पाओगे तो हम तुम्हारी ज़मीन हड़प लेंगे। तो सोचो कितना गंदा रूल था इनका। ये जो सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही थी कि रेवेन्यू तो फिक्स था इन लोगों का, ब्रिटिशर्स का, लेकिन ज़मींदार उतना पे नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उनको इतना प्रॉफिट हो ही नहीं पा रहा था। तो फिर फर्स्ट टेन ईयर्स में नाइनटीन सेंचुरी की इनको थोड़ा प्रॉफिट हुआ, जो ज़मींदार थे, कल्टीवेशन थोड़ा एक्सपैंड होने लग गया, फैलने लग गया। तो अब ज़मींदार ने सोचा कि ना ऐसा है, हम कोई पैसा वैसा तो इसमें लगाएंगे नहीं ज़मीन में, और जो पैसा आ रहा है ना यहाँ से बस उसको अपना सेविंग करेंगे, सेव करेंगे, क्योंकि जो ब्रिटिशर्स है कहीं ऐसा ना हो कि दोबारा से ये, ये जो है टैक्स वगैरह दोबारा इंक्रीज कर दे। अभी तो उन्होंने बोला है कि फिक्स लेंगे हम, इतना ही हमें लेना है, लेकिन कुछ पता नहीं है ना ब्रिटिशर्स का। इस वजह से ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते नहीं थे किसी भी लैंड में, जितना मिल गया उतना मिल गया और बस छुट्टी। तो इन सब चीज़ों की वजह से ना ब्रिटिशर्स को प्रॉफिट हो रहा था और ज़मींदारों को भी प्रॉफिट हो रहा था थोड़ा बहुत, लेकिन जो कल्टीवेटर थे, जो फार्मर्स थे, उन्हें तो बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा था ना। कल्टीवेटर थे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे थे और उनको बहुत ज़्यादा हाई रेंट पे करना पड़ रहा था, उनको लोन भी लेनी पड़ रही थी क्योंकि वो मनी लेंडर से, क्योंकि उनके पास इतना पैसा था नहीं जिससे कि वो अच्छे से एग्रीकल्चर का सब कुछ अच्छे से कर पाए।
अब ये सारी प्रॉब्लम्स हो रही थी तो एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ नॉर्थ वेस्ट पार्ट में। अब नॉर्थ वेस्ट पार्ट जो है हमारा बंगाल का उत्तर प्रदेश था उस टाइम पे। तो यहाँ पर एक इंग्लिश मैन था हॉल्स मैकेंजे, तो इसने बोला कि मैं एक सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ। एटीन ट्वेंटी टू में इसने एक सिस्टम इंट्रोड्यूस किया जिसमें कि जो सोशल इंस्टीट्यूट है, विलेजेस है, उनको इम्पोर्टेंस दी जाएगी और जो कलेक्टर्स हैं वो इसको अच्छे से देखभाल करेंगे इसकी विलेज को, कि भैया कहाँ पे विलेज में प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पर नहीं हो रही है, कौन सी लैंड जो है बहुत अच्छे से हो रही है। तो हम विलेज टू विलेज टैक्स लिया करेंगे, हम कोई अपना फिक्स टैक्स नहीं लेंगे। अब एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस हुआ महलवारी सेटलमेंट, जिसमें कि जो विलेज का हेडमैन होता था ना वो टैक्स को कलेक्ट करता था और ब्रिटिशर्स को देता था। लेकिन पहले के टाइम पे क्या था, जो पहले वाला जो था परमानेंट सेटलमेंट, उसमें ज़मींदार कलेक्ट करके देता था टैक्स को। लेकिन अब कौन दे रहा है? विलेज का हेडमैन कलेक्ट करके दे रहा है टैक्स को। और यहाँ पर कोई फिक्स चार्ज नहीं ले रहे हैं ब्रिटिशर्स। वो किसके अकॉर्डिंग लेंगे? वो देखेंगे कि कितना बड़ा लैंड है और कितनी ज़्यादा प्रोडक्शन है, उसके अकॉर्डिंग वो टैक्स लिया करेंगे। जितना ज़्यादा प्रोडक्शन होगा उतना ज़्यादा टैक्स लिया जाएगा। अब यहाँ पे सारे सिस्टम चेंज कर दिए गए थे। तो जो महलवारी सिस्टम है, सेटलमेंट है, ये जो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो परमानेंट सेटलमेंट किया था वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोनों सेटलमेंट को अच्छे से लर्न करना है। The Munro system. अब मुनरो सिस्टम में क्या था कि ये जो महलवारी सिस्टम सेटलमेंट था, अब ये अच्छे से चल नहीं पा रहा था, यहाँ भी अब इन्हें प्रॉफिट नहीं हो रहा था ब्रिटिशर्स को। तो इन्होंने साउथ वाले एरिया में क्या करा कि एक और सेटलमेंट स्टार्ट कर दिया जिसका नाम रखा गया रैयतवारी सिस्टम। अब रैयतवारी सिस्टम में क्या होता था, डायरेक्टली कल्टीवेटर से, यानी कि जो फार्मर्स होते थे उनसे डायरेक्टली ये टैक्स लिया करते थे। तो ये जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है कि अब कोई ट्रेडिशनल ज़मींदार नहीं होगा बीच में, ना कोई विलेज का हेडमैन होगा, अब डायरेक्टली जो कल्टीवेटर है वो टैक्स दिया करेंगे। और जो रैयत होते थे वो कौन होते थे यहाँ पे? फार्मर्स, पीजेंट को बोला गया है रैयत। यहाँ पे जो स्मॉल स्केल पे जो देख रहे थे, छोटे स्केल पे यानी कि छोटा एरिया देख रहे थे, वो कैप्टन अलेक्जेंडर रीड ये देख रहे थे अच्छे से। लेकिन जो बड़े पैमाने पे देखा जा रहा था ना, जब जैसे कुछ बड़ा एरिया हुआ तो वो किसके कंट्रोल में था? वो मुनरो के कंट्रोल में था, यानी कि मुनरो जो ब्रिटिशर था उसको पैसा दिया जाता था। All was not well. अब क्या हुआ, इतने सारे सेटलमेंट आ गए, तीन तीन हमने सेटलमेंट देख लिए, तो भी यहाँ पर कुछ चीज़ें सही नहीं थी, क्योंकि अभी भी बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जा रहा था लोगों से, चाहे वो कल्टीवेटर हो यानी कि फार्मर्स हो या ज़मींदार हो या कोई भी हो, सबसे बहुत ज़्यादा ज़्यादा पैसा ले रहे थे, क्योंकि इनका तो एम यही था कि सबसे ज़्यादा पैसा लो यहाँ से और अपने यूरोप में जाओ और अपने आराम से वहाँ पे रहो। तो अब जो विलेज में लोग रह रहे थे ना, वो सारे रायोट जितने भी थे, या रायोट यानी कि पीजेंट्स जितने भी थे, वो विलेज को छोड़ छोड़ के भाग गए, अलग दूसरे रीजन में चले गए, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा था और ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा था।
एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं कि हमने कौन कौन से सेटलमेंट पढ़े थे। परमानेंट सेटलमेंट सेवनटीन नाइंटी थ्री में आया था, जिसमें हेड जो था जमींदार था। नेक्स्ट आया था हमारा महलवारी सेटलमेंट, जिसमें हेड जो था वो विलेज हेडमैन था। अब उसके बाद नेक्स्ट यानी कि लास्ट जो सेटलमेंट था वो रैयतवारी सेटलमेंट था, जिसमें जो हेड था वो कल्टीवेटर ही था, जो कल्टीवेटर डायरेक्ट टैक्स देता था ब्रिटिशर्स को। अब हम पढ़ते हैं नेक्स्ट क्रॉप्स फॉर यूरोप, यानी कि जो यूरोप में कौन कौन सी क्रॉप जाया करती थी इंडिया से। सबसे ज़्यादा जाया करता था ओपियम और इंडिगो। अब ओपियम किसे बोलते हैं? जैसे जो अफीम वगैरह होता है ना उसको बोलते हैं हम ओपियम। और इंडिगो होता है नील, जो ब्लू कलर का होता है, जो हम वाइट कलर वाइट कलर का कोई कपड़ा होता है उसको ब्लू करने के लिए यूज़ करते हैं, तो उसे बोलते हैं हम इंडिगो, और इसको हिंदी में बोलते हैं नील। और जो ब्रिटिशर्स होते थे ना वो और भी क्रॉप को ग्रो करने के लिए बोलते थे इंडियंस को, जैसे कि जूट जो है वो बहुत ज़्यादा बंगाल में होता था, टी जो है वो असम में होती थी, और शुगर केन जो है वो उत्तर प्रदेश में होती थी, जो वीट है वो पंजाब में होता था, कॉटन महाराष्ट्र में और पंजाब में, और राइस होता था मद्रास में। तो ये जो अंडरलाइन किया है बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से लर्न कर लेना, एग्जाम में आता है। Does colour have a history, यानी कि जो ब्लू कलर था ना वो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट होता था यूरोप में, क्योंकि यहाँ का जो इंडिया का ब्लू कलर था वो बहुत ब्राइट और बहुत शाइनी, बहुत अच्छा सा था। तो ये आप देख सकते हैं फिगर फाइव में कलमकारी प्रिंट है एक ये, और ये फिगर सिक्स में है मॉरिस कॉटन प्रिंट। तो जो कलमकारी प्रिंट था ना वो आंध्र प्रदेश में क्रिएट किया जाता था, मतलब जो बुनते थे वो आंध्र प्रदेश में बुनते थे। और यहाँ पे फ्लोरल कॉटन प्रिंट भी होता था। फ्लोरल यानी कि फ्लावर फ्लावर से डिज़ाइन होती थी, फ्लावर जैसे होता है ना उस शेप में डिज़ाइन हुआ करती थी। अब ये जो हमने टू प्रिंट्स देखे ना फिगर फाइव और फिगर सिक्स में, इसमें एक चीज़ कॉमन है, ये दोनों रिच ब्लू कलर है, यानी कि बहुत सुंदर इसमें ब्लू कलर हो रखा है, तो उसे बोलते हैं हम इंडिगोज ब्लू कलर को। Why the demand for Indian indigo? अब ऐसा क्यों था कि जो इंडिया का इंडिगो है वो ही बहुत ज़्यादा डिमांड में था? क्योंकि एक तो इंडिया में समर्स रहती है, ट्रॉपिक रीजन रहता है, तो इस वजह से इसकी खेती बहुत अच्छे से होती थी और यहाँ का इंडिगो इटली, फ्रांस और ब्रिटेन के लोग भी लिया करते थे। अब बहुत कम अमाउंट में इंडिगो यूरोप जा पाता था क्योंकि जो प्राइस थे उसके बहुत ज़्यादा हाई हो गए थे इस वजह से। अब यूरोप के जो क्लोथ बनते थे ना वो वहाँ के जो वहाँ पे जो कलर मिलता था जिसका नाम था वॉयलेट, उसमें से सिर्फ वॉयलेट और ब्लू कलर मिलता था उस क्रॉप में से, उस प्लांट में से, और वो भी कलर बहुत फीका फीका हल्का सा होता था क्योंकि वहाँ पे टेम्परेट जोन होता है, सर्दी वाला मौसम होता है, इस वजह से बहुत अच्छे से प्लांट ग्रो ही नहीं कर पाता था। अब जो इंडिगो था ना वो क्लोथ को डाई करने के यूज़ में आता था। जैसे यहाँ पर इंडिगो है ऐसे यूरोप में वॉर्ड प्लांट होता था, लेकिन वहाँ का जो वॉर्ड प्लांट कलर देता था वो बहुत ही हल्का, बहुत ही डल कलर होता था, इस वजह से वो प्रेफर नहीं करते थे।
और जो फ्रांस के लोग थे ना, उन्होंने भी और जगह पे इंडिगो की कल्टीवेशन करना शुरू करवा दिया था, जैसे कि सैन डोमिंगो कैरेबियन आइलैंड में और पोर्तुगीज ब्राज़ील में और इंग्लिश इन जैमिका में और स्पेनिश इन वेनेजुएला में। तो ऐसे काफ़ी एरियाज में इसकी प्लांटेशन होना स्टार्ट हो गई थी। नॉर्थ अमेरिका में भी। अब प्लांटेशन किसे बोलते हैं? जो कि एक क्रॉप को ग्रो करे, पूरे लैंड पे सिर्फ एक ही क्रॉप हो रही है हो रही है ग्रो। जैसे इंडिगो हो रहा है तो इंडिगो ही हो रहा है, उसके साथ में कोई और क्रॉप आप ग्रो ही नहीं कर सकते हो। अब एटीन सेंचुरी के एंड में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा डिमांड होने लगी इंडिया के इंडिगो की, क्योंकि और बाकी जो कंट्री थी ना जहाँ पे ग्रो करवाया जा रहा था वहाँ के लोगों ने मना कर दिया, क्योंकि वहाँ पे स्लेव सिस्टम था। अब जो स्लेव थे वो इन लोगों पे गुस्सा हो गए और इन लोगों को मारने लग गए थे। तो वहाँ पे जो इंडिगो की खेती है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी। अभी लोग बहुत परेशान थे। तो सेवनटीन एटी थ्री और सेवनटीन एटी नाइन के बीच में ना इन्होंने सोचा कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि इंडिया से ही पूरा इंडिगो ग्रो करवाया जाए। तो नेक्स्ट है हमारा topic Britain turns to India, यानी कि अब ये इंडिया की तरफ टर्न कर गए कि हमें अब बहुत सारा इंडिगो चाहिए, तो आप यूरोप के लिए इंडिगो बहुत ज़्यादा ज़्यादा ग्रो करना शुरू कर दो। अब जो कंपनी थी उसे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा था इंडिगो के प्रोडक्शन में, क्योंकि वो यहाँ से कम दामों में लेते थे और यूरोप में बहुत ज़्यादा दामों में बेचा करते थे। अब वहाँ से क्या हुआ, वहाँ से और बहुत सारे इंग्लिशमैन आने लगे, यानी कि स्कॉटमैन और इंग्लिशमैन आए और उन्होंने सोचा कि क्यों ना यहाँ पर अपना खुद का एक कंपनी बनाई जाए, और वो भी अपनी कंपनियां बनाने लग गए और एज अ प्लांटर बन गए। अब आप इस फिगर में देख सकते हैं कि कैसे लोगों पे अत्याचार किया जा रहा था, यानी कि और कंट्री में जो इंडिगो ग्रो कर रहे थे ना उन लोगों पे ऐसे अत्याचार किया जा रहा था। तो और अब फार्मर्स को गुस्सा आया और वो जो है उन लोगों को मारने लग गए थे। इस वजह से इंडिगो की वहाँ पे खेती खत्म हो चुकी थी बिल्कुल ही। How was indigo cultivated? अब इंडिगो कैसे कल्टीवेट होता था? तो यहाँ पर दो सिस्टम थे इंडिगो कल्टीवेशन के, एक तो निज और एक था रयोती। अब जो निज सिस्टम था उसमें क्या था कि जो कल्टीवेटर है ना, जो प्लांटर हैं, वो खुद का ही इंडिगो प्रोड्यूस करेंगे, यानी कि खुद की उनकी लैंड होगी और वो खुद ही कंट्रोल करेंगे सब चीज़ों को, तो उसको बोला जाता था निज। अब यहाँ पर भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई थी निज कल्टीवेशन में। तो नेक्स्ट में हम देखेंगे the problem with nij cultivation. अब यहाँ पे बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी क्योंकि जो लैंड थी वो बहुत कल्टीवेटेड, बहुत उपजाऊ चाहिए होती थी इंडिगो के लिए, और जो प्लांटर्स थे उन्हें बहुत बड़ा एरिया चाहिए होता था, उनके पास सिर्फ छोटा एरिया होता था। तो अब उन्होंने क्या करा, लीज पे लेना शुरू कर दिया लैंड को, यानी कि रेंट पे एक तरीके से कि हम फाइव ईयर के लिए, सिक्स ईयर के लिए ये वाला लैंड ले रहे हैं इंडिगो फैक्ट्री के लिए। तो अराउंड इंडिगो फैक्ट्री, यानी कि इंडिगो फैक्ट्री के आसपास वाला एरिया वो लीज पे लेने लग गए थे। अब यहाँ बहुत सारे लोगों की ज़रूरत होती थी काम करने के लिए, अब लोग तो इंटरेस्टेड थे ही नहीं इसमें, सब लोग चाहते थे कि हम फार्मिंग करें, हम राइस को ग्रो करें, वीट को ग्रो करें, जिससे कि एटलीस्ट हमारा पेट तो भरे अच्छे से। तो लोग बिल्कुल भी इंटरेस्टेड ही नहीं थे इन सब चीज़ों में। तो ये सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती जा रही थी ब्रिटिशर्स के लिए। अब जो निच कल्टीवेशन था उसके लिए एक तो लार्ज एरिया चाहिए होता था। अब लार्ज एरिया एरिया चाहिए तो जो प्लो और बुलक थे ना वो भी ज़्यादा चाहिए होते थे। जैसे यहाँ पर बोला गया कि one bigha of indigo cultivation required two plough, ठीक है, यानी कि पूरा एक बीघा एरिया, यानी कि पूरा एक एरिया उन्हें चाहिए होता था, उसके लिए उनको टू प्लो की ज़रूरत थी। और अगर ऐसा ही एक एरिया अगर हज़ार बीघा चाहिए, यानी कि हज़ार एरिया चाहिए होगा, बड़ा एरिया चाहिए होगा, तो उसके लिए इनको टू थाउजेंड प्लो की ज़रूरत पड़ेगी। तो सोचो इतना ज़्यादा मेंटेनेंस और उनकी केयर करना, उनको परचेज करना, ये सारा झंझटबाजी लग रहा था इन लोगों को कि इतना सारा कौन करे। और उसी टाइम पर राइस की भी कल्टीवेशन होती थी, तो सब लोग तो अपने राइस कल्टीवेशन में बिजी हो जाते थे, तो कोई भी इंटरेस्ट ही नहीं रह रहा था इन सब चीज़ों में। तो जो प्लो और बुलक थे वो सारे राइस कल्टीवेशन में ही लगा दिए जाते थे फार्मर्स के द्वारा। अब जो पच्चीस परसेंट लैंड था ना वो सिर्फ किसमें था, इंडिगो प्रोड्यूसिंग करने के लिए, बाकी सारा तो राइस वगैरह ही हो रहा था। इंडिगो ऑन the land रयत। अब फार्मर्स तो इंटरेस्ट ले नहीं लेते, तो अब इन्होंने एक और सिस्टम निकाला रयती सिस्टम में। इन्होंने बोला कि जो प्लांटर्स हैं उन्हें फोर्स किया जाएगा कि आप एक कॉन्ट्रैक्ट को साइन करो, एक एग्रीमेंट को साइन करो, जिसे बोला जाता था सट्टा। तो आपको एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा और जो विलेज हेडमैन है उसके बिहाफ पे कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा। अब इस कॉन्ट्रैक्ट में ये बोला जा रहा था कि कुछ कैश दिया जाएगा पैसा और कुछ इंटरेस्ट भी मिला करेगा बहुत लो रेट पे आपको इंडिगो प्रोड्यूस करने के लिए। तो जो पच्चीस परसेंट है ना आपका लैंड का, उस पर आपको इंडिगो ग्रो तो करना ही पड़ेगा, ये शर्त रखी गई थी उस कॉन्ट्रैक्ट में। अब जो कल्टीवेटर थे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए इन सब चीज़ों से कि ये तो ज़बरदस्ती की बात है यार, हमें नहीं जब ग्रो करना, ये क्या बात है, ऐसे हम क्यों कॉन्ट्रैक्ट को साइन करें। तो बहुत परेशान थे इस सब चीज़ों से। अब आप इस फिगर एट में देख सकते हैं कि जो वर्कर्स है वो कैसे हार्वेस्ट कर रहे हैं इंडिगो को और फिर यहाँ पे कैसे ले जाया जा रहा है फिगर नाइन में। अब आप इस फिगर टेन में देख सकते हैं कि जो फैक्ट्री है इंडिगो की फैक्ट्री है, देखो कैसे कैसे प्रोड्यूस होता था, कैसे कैसे बनाया जाता था इंडिगो प्रॉपर तरीके से। अभी जो फिगर इलेवन है इसमें देखो वीमेन्स कैसे ली हुई हैं इंडिगो प्लांट को। अभी जो फिगर थर्टीन है इसमें देखिए जो इंडिगो को ये पर्सन सेल कर रहा है। और फिगर ट्वेल्व में भी देखिए एक पर्सन खड़ा हुआ है, वैट बीटर जिसे बोला गया है, जो इंडिगो वर्कर है।
अब यहाँ पे क्या था कि जो क्रॉप डिलीवर करते थे ना प्लांटर्स हार्वेस्ट करने के बाद, तो उसके लिए वो लोन देते थे, बोलते थे कि कल्टीवेटर यानी कि रायोट तुम ना दोबारा से लोन ले लो हमसे, उसके बाद तुम दोबारा से ग्रो करो और ज़्यादा ग्रो करो। फिर वो ग्रो करते थे, फिर हार्वेस्ट करके बेचते थे उन लोगों को, फिर वो बोलते थे कि और लोन ले लो। तो ऐसे करते करते ना जो रायोत होते थे, पीजेंट्स होते थे, फार्मर्स होते थे, उन लोगों पे बहुत ज़्यादा लोन चढ़ जाता था। तो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट थे कि ये तो बहुत गलत बात है ना, एक तो हमें फोर्सफुली ये बोला जा रहा है कि तुम ये इंडिगो ग्रो करो जिसमें हम बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, ऊपर से हमें लोन दी जा रही है और हमारी सॉइल भी ख़राब हो रही है क्योंकि इससे सॉइल ख़राब हो जाती है बिल्कुल ही इंडिगो से। उसके बाद आप कोई भी क्रॉप ग्रो कर ही नहीं पाते उस लैंड पे। The blue rebellion and after. अब यहाँ पे अत्याचार की हद हो चुकी थी। अब बोलते हैं ना कि जब अत्याचार होता है तो उसका अंत एक ना एक दिन होता ही होता है, तो ऐसा ही कुछ यहाँ पर हुआ था। अब मार्च अठारह सौ उनसठ में जो कल्टीवेटर्स थे, पीजेंट थे, उनको आया गुस्सा। उन्होंने बोला बहुत हो गया, बहुत अत्याचार कर लिया तुमने हम लोगों पे। तो जितने भी रायोट थे ना, जितने भी पीजेंट्स थे बंगाल के, उन्होंने मना कर दिया कि हम इंडिगो को नहीं ग्रो करेंगे। अब रायोत ने बोला कि हम तुम्हें कोई रेंट वेंट भी नहीं देंगे, और उनकी फैक्ट्री पे अटैक कर दिया, आर्म वगैरह से अटैक किया और सॉर्ड वगैरह से अटैक किया, यानी कि जो उनके पास भाले वगैरह कुछ भी थे ना, कोई तीर वीर कुछ भी थे, बोज एरो, सबसे उन्होंने उस पर अटैक कर दिया। और वुमेन्स ने भी बहुत ज़्यादा उनके जो किचन में पॉट्स वगैरह होते थे, पैन्स किचन में जो भी चीज़ें थी, उनको फेंक फेंक के मारा कि भागो भागो यहाँ से। तो जो प्लांटर्स थे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। अब जो गोमतास थे ना, जो एजेंट थे प्लांटर्स के, जो पैसा कलेक्ट करके लाते थे, उनको भी मार मार के इन रायोत ने भगा दिया। लाठियां वगैरह भी इनके ऊपर बरसाई, यानी कि लाठियों से भी इनको पीटा गया। अब इतनी हिम्मत इन जो रायत में थी वो कैसे आई? तो अठारह सौ उनसठ में ना जो लोकल ज़मींदार थे, विलेज हेडमैन थे, उन्होंने भी इन लोगों को सपोर्ट किया कि हाँ तुम जो है प्ला, प्लांटर्स पे रेबिलियन करो, कि विद्रोह करो, हमला करो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो इस वजह से यहाँ पे लाठियाँ भी स्टार्ट हो गई, मतलब लाठियों से मारते थे इन सबको, जो भी ब्रिटिशर्स होते थे, जो भी प्लांटर्स होते थे। तो इस वजह से इन लोगों में इतनी ज़्यादा हिम्मत आ गई थी। इन सब की वजह से रिवॉल्ट ऑफ अठारह सौ सत्तावन भी हुआ था और ब्रिटिशर एकदम घबरा गए थे कि अगर ये ऐसा कर रहे हैं तो इसका मतलब दूसरा विद्रोह भी हो सकता है। अब ये सारा रिवॉल्ट स्टार्ट होने लग गया, यानी कि लोगों को गुस्सा आने लग गया था। तो अब जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था ना, तो उसने विंटर में अठारह सौ उनसठ में बोला कि ये चीज़ गलत हो रही है। तो गवर्नमेंट ने भी देखा और उसने सिंपैथी प्रोवाइड करी लोगों को, बोला कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम इन लोगों को मना करते कि प्लांट जो प्लांटर्स हैं वो ऐसा ना करें, ये तो गलत बात है, तुम लोगों को इतना ज़्यादा परेशान कर दिया। तो जो मजिस्ट्रेट थे ना एशले, इडेन, उन्होंने एक नोटिस इशू किया और उसमें बोला गया कि जो रायत के साथ हो रहा है ना वो चीज़ गलत हो रही है, ऐसे कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं होना चाहिए। तो क्वीन विक्टोरिया ने भी डिक्लेयर किया कि हाँ भाई ये बात सही है, अगर उनका मन है तो ही वो इंडिगो को ग्रो करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। क्योंकि पीजेंट्स में बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजन हो रहा था, यानी कि बहुत ज़्यादा वो गुस्से में थे पीजेंट जितने भी थे। अब जो कुछ पढ़े लिखे लोग थे कैलकाटा में, तो उन्होंने वो इंडिगो डिस्ट्रिक्ट में आए और उन्होंने देखा और लिखा कि हाँ भैया सही बात है, गलत हो रहा है, प्लांटर्स को ऐसे नहीं करना चाहिए, तो बहुत हॉरिबल चीज़ें हैं, बहुत डरावनी चीज़ें देखा जाए तो इतना ज़्यादा अत्याचार, इतने ज़्यादा गलत हो रहा है। तो जो रेबिलियन थे वो एक तरीके से टेंशन में आ गए थे कि भैया सही बात है, हमारे लिए कुछ करो। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, एक इंडिगो कमीशन बिठाई और बोला कि पूरा चेक करो कि कहाँ पर प्रॉब्लम है, क्या चीज़ें गलत हो रही है इन लोगों के साथ, और अगर ऐसा कुछ है तो पनिश किया जाएगा। तो जो इंडिगो प्रोडक्शन था ना, वहाँ से तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आ रहा था और जो रायत को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं मिल रहा था, तो ये सारी प्रॉब्लम्स निकल के आई थी। तो बोला गया कि अब जो है रायत को कोई फोर्स नहीं करेगा किसी कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करने के लिए। अब इस रिवॉल्ट के बाद जो इंडिगो का प्रोडक्शन था बंगाल में ख़त्म हो चुका था। अब इन्होंने कहाँ पे शिफ्ट कर लिया, बिहार में शिफ्ट कर लिया, लेकिन वहाँ भी इतना ज़्यादा ये फोकस नहीं करते थे क्योंकि अब सिंथेटिक डाइज आ गई थी, यानी कि न्यू टेक्नोलॉजीज की डाइज आ गई थी। लेट नाइनटीन सेंचुरी में बिजनेसमैन को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था, तो उन्होंने दोबारा से प्रोडक्शन यहाँ पे करना स्टार्ट कर दिया था। अब जब महात्मा गांधी जी साउथ अफ्रीका से आए थे ना, तो पीजेंट के पास गए, जो बिहार में पीजेंट थे उनके पास गए चंपारण में, और उन्होंने देखा कि यहाँ पे तो इंडिगो की कल्टीवेशन हो रहा है, यानी कि ये तो गलत हो रहा है यहाँ पर। तो महात्मा गांधी जी ने नाइनटीन सेवनटीन में एक चंपारण मूवमेंट स्टार्ट की, जो कि उनकी फर्स्ट मूवमेंट थी इंडिगो प्लांटर्स के अगेंस्ट। अब एल्सवेयर में देख लेते हैं हम indigo making in the West Indies, यानी कि वेस्ट इंडीज में कैसे इंडिगो बनाया जाता था। तो अर्ली एटीन सेंचुरी में यहाँ पे स्लेव प्लांटेशन होता था, यानी कि आप देख सकते हैं इस फिगर में ये जो स्लेव्स हैं वो ग्रो कर रहे हैं इंडिगो को। तो स्लेव ग्रो करते थे और ब्रिटिशर्स वॉच करते रहते थे, देखते रहते थे कि वो कैसे ग्रो कर रहे हैं और कैसे कैसे हार्वेस्ट हो रहा है यहाँ पे। अगर आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ आया तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.